और दोस्तों, एक बीमारी हम अपने बकरियों में अभी देख रहे हैं, इधर दो चार दिनों से देख रहे हैं लगभग, सबको सर्दी होकर रखा है, आप देख सकते हैं, जो नाक से नेटा बहता है लिक्विड जैसा, वो सबको अधिकतर को हो रखा है, पाँच छः सात बकरी को नहीं हुआ है, बाकी सब बकरी को हो रहा है, देखे, उसको भी अभी हो रखा है, देखिए। और समझ नहीं आ रहा दोस्तों कि pregnant है या फिर नहीं है, कुछ हम खुद कंफ्यूज हो चुके हैं। और इसका निप्पल लटकना स्टार्ट हो चुका है, आप देखें, ये निप्पल है तो आप कमेंट में एक बार बताएँ दोस्तों कि pregnant है या फिर नहीं है, देख सकते हैं निप्पल ये दोनों साइड से लटक, क्योंकि ठंड में शरीर भी ठंडा और ऊपर से अगर ठंडा पानी दे देंगे तो फिर फीवर उवर हो जाएगा, बकरियाँ बीमार हो जाएँगी। और दोस्तों अभी dog को लेके आ गए हैं नदी साइड और सात बज गया था, सुबह में लेके आए थे लगभग पाँच बजे एक बार इनको, उसके बाद फिर जाए गए तो हम सो गए, नींद पड़ गया थोड़ा, तो अभी उठे हैं तो अभी लेके आ गए इनको घुराने के लिए। ये लोग फ्रेश हो लेंगे। और कल बारिश हुआ था दोस्तों तो सब थोड़ा भींजा हुआ है ज़मीन भी और सात बज गया है। अभी बकरी को आज नहीं खोलेंगे, आज लगभग नौ बजे के बाद ही खोलेंगे, थोड़ा ज़मीन सूख जाए उसके बाद खोलेंगे, लेकिन dog के लिए कोई दिक्कत नहीं है, एकदम ज़मीन ठंडा ठंडा है और मौसम भी ठंडा है, धूप उग चुका है, मौसम ठंडा कर रखा है, तो आराम से खोलेंगे बकरी को, तब तक इन लोग को घुरा देते हैं आराम से। और दोस्तों अभी दोनों dog को लेके आ गए हैं घुरा के, एक dog नदी साइड ही अभी है और इन लोग को लेके आ गए हैं। और जो मेरी pregnant dog चिंकी थी अभी उसका लगभग चालीस दिन हो चुका है, पूरा कंप्लीट हो गया, आज चालीस दिन है। और समझ नहीं आ रहा दोस्तों कि pregnant है या फिर नहीं है, कुछ हम खुद कंफ्यूज हो चुके हैं। और इसका निप्पल लटकना स्टार्ट हो चुका है, आप देखें ये निप्पल है, तो आप कमेंट में एक बार बताएँ दोस्तों कि pregnant है या फिर नहीं है। देख सकते हैं निप्पल ये दोनों साइड से लटकना स्टार्ट हो गया है, दोनों निप्पल इधर से भी अलग ही धारी है और उधर से भी एक अलग धारी है, दोनों बन चुका है। और ये निप्पल देखे देखें आराम से लटकना स्टार्ट हो चुका है। पेट इसका बाहर नहीं आया है दोस्तों अभी तक, और हम खुद कंफ्यूज हैं कि pregnant है या फिर नहीं है। अब जो भी है अब देखा जाएगा, दो चार दस दिन बाद ये पूरा कंफर्म हो जाएगा। अभी तो चालीस दिन हुआ है, तो आप कमेंट में बताएं दोस्तों, आपको अगर नॉलेज है तो आप कमेंट में बता। फार्म साइड आ चुके हैं और दोनों बच्चे अभी हमने कवर करके रखा है, क्योंकि कल मौसम ठंडा था और तो मौसम ठंडा की वजह से सुबह थोड़ा ठंड ज़्यादा था, तो कवर था रात भर। अभी इनको निकाल के अभी छः बज रहा है, इनको निकाल के अभी दूध पिला देते हैं इनकी माँ के पास, क्योंकि बच्चे चिल्ला रहे हैं दोस्तों, और इनकी माँ भी यहीं पे खड़ी हुई है, तो इनको निकालते हैं फटाक से। हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, कैसे हो आप लोग? और अभी टाइम की बात करें तो नौ बज चुका है और बकरियों को खोलने के लिए हम सोच रहे हैं, लेकिन बाहर में बारिश हो रहा है दोस्तों, थोड़ा थोड़ा पानी पड़ रहा है, थोड़ा थोड़ा, तो समझ नहीं आ रहा खोलें या फिर ना खोलें। और मेरे पास कुछ उपाय भी नहीं है दोस्तों कि हम इसको खाना कुछ दे दें, और दलिया भी ख़त्म हो चुका है तो वो भी नहीं है कि बना के दे देंगे। और मेरा जो स्टॉल फीड में बकरी रहती है वो भूसा खा लेती है, मेरी बकरी नहीं खाती है, बस इनको चराई पे ही आदत लगा हुआ है चरने का ही, तो भूसा देने से कुछ फ़ायदा भी नहीं है। इनको देखते हैं, मौसम अगर बाहर ठंडा थोड़ा कर दिया है मौसम, अगर बारिश रुक जाए तो इनको फिर बाहर निकाल देंगे दोस्तों, खुलने के लिए छोड़ देंगे इनको। और दोस्तों एक बीमारी हम अपने बकरियों में अभी देख रहे हैं, इधर दो चार दिनों से देख रहे हैं लगभग, सबको सर्दी होकर रखा है, आप देख सकते हैं जो नाक से नेटा बहता है लिक्विड जैसा, वो सबको अधिकतर को हो रखा है, पाँच छः सात बकरी को नहीं हुआ है, बाकी सब बकरी को हो रहा है। देखे उसको भी अभी हो रखा है, देखिए जिस तरीके से वो छीका तो उस तरीके से हो रखा है। तो अब समझ नहीं आ रहा दवा चलाएँ या फिर देसी तरीके का इलाज करें। ऐसे हम जो दलिया बना के देते थे गरम गरम, वो चार पाँच दस पाँच छः दिन से नहीं मिल रहा है इनको। अगर वो मिल जाता तो सब ठीक हो जाते थे दोस्तों। तो ट्राई करते हैं एक दो दिन में वो ले आए, उसके बाद फिर गरम गरम इनको अगर बना के दे देंगे तो सारी सर्दी ठीक हो जाती थी। दवा का हमको कोई उपाय रहा भी नहीं करता था। अधिकतर बकरी को होकर रखा है मेरा। और सब खा, आप अगर आपको अगर इसका इलाज पता हो, देसी इलाज या फिर कोई अच्छा भी इलाज, तो आप कमेंट में बताएँ दोस्तों कि इसका इलाज हम क्या करें जो जल्दी मेरी बकरी ठीक हो जाए। ऐसे दिक्कत तो होता नहीं है कुछ, बस नाक से थोड़ा सा लिक्विड जैसा बहता है और मौसम जब चेंज होता है तो ये ये चीज़ होता है। जब ठंड से गर्मी आ रहा है तो इसका इस टाइम होता है, ये कोई बड़ी चीज़ नहीं है। तो इसका देखते हैं हम, जो दलिया हम बना के देते तो फिर से स्टार्ट कर देते हैं और फिर ये आराम से ठीक हो जाएगा दो चार दिन देने के बाद गरम गरम सब ठीक हो जाता है। और दोस्तों थोड़ा थोड़ा पानी पड़ रहा है, लेकिन मेरे पास कुछ ऑप्शन नहीं था तो हमने बकरी को खोल दिया है, सबको चरने के लिए छोड़ दिया है। आराम से जाएँगे, चरेंगे, उससे कोई दिक्कत नहीं है। जिनको आदत शुरू से लगा हुआ रहता है, उसको कुछ बीमारी बीमारी नहीं होता है दोस्तों। सारी बकरियाँ दौड़ के चली गई हैं गुल्लर का फर खाने के लिए, वहीं पे छोड़ देंगे, खाएँगे। बाकी इन लोग का भी खाना देना है, लेके आ गए हैं, दही चावल इन लोग को भी देता है, नौ बज चुका है। और बच्चे निकल चुका है, गाय को भी बाँध देंगे, पहले इन लोग को खाना देते हैं डॉग को। और दोस्तों अभी हमने डॉग को खाना दे दिया है, एक यहाँ पे खा रहा है, एक वहाँ खा रहा है। और एक के लिए ले लिया है, ये तो खाएगा नहीं, जो मेरी pregnant dog है, ये तो खाएगी नहीं तो इसको मुँह में भी खिलाएँगे। ये पता नहीं नहीं खा रही है, पता नहीं इसका क्या हो गया है। इन लोग दोनों अपने आपस में खा रहा है, दही चावल दे दिए हैं और चिकन का पानी इसमें ऐड है। बाकी इसमें कैल्शियम, दही चावल है, चिकन का पानी इसमें हमने नहीं ऐड किया है। और इसको अभी देते हैं नॉर्मल, देखते हैं खाता है कि नहीं, खाएगा तो नहीं है दोस्तों। और दोस्तों अभी भी बकरियाँ चल रही हैं और कुछ बकरी उस साइड है वहाँ पे, कुछ बकरी चली गई थी जंगल साइड तो वो भी वापस आ गई है वहाँ झुंड में और बाकी झुंड यहाँ पे है हमारा। और बारिश हो रहा था। और दोस्तों बारिश में पूरा बारिश हो रहा था, फिर भी बकरियाँ सब चल रही हैं और सारा का पेट बच्चा भी है और सबका पेट जो बाल होता है वो भींग चुका है बारिश से और ज़्यादा कस के नहीं हो रहा था थोड़ा थोड़ा पानी पड़ रहा था। अभी भी पड़ रहा है, ऐसा नहीं है थोड़ा थोड़ा अभी भी पड़ रहा है और बकरियाँ अभी भी चल रही हैं और लगभग बारह, साढ़े बारह हो चुका है टाइम की बात करें तो। मगर ये चल रही है, इनको अभी चरने देंगे, लगभग एक या दो बजे तक चरेंगे, उसके बाद इनको अंदर करेंगे। और आज ठंडा मौसम है तो आज पानी नहीं देंगे, कल धूप उगेगा तो पानी देंगे, आज पानी नहीं देंगे इनको, क्योंकि ठंड में शरीर भी ठंडा और ऊपर से अगर ठंडा पानी दे देंगे तो फिर फीवर उवर हो जाएगा, बकरियाँ बीमार हो जाएँगी। आज पानी इनको नहीं देंगे दोस्तों, आज ऐसे ही इनको छोड़ देंगे। बाकी कुछ बकरियाँ जो पीछे छूटी थी वो भी आ चुकी हैं, तो उनको भी झुंड में एक साइड कर देते हैं और फिर इनको छोड़ देंगे, इधर ही अभी चरेंगे और खेत साइड से नीचे से आ गई हैं ऊपर की साइड, ऊपर से चलते चलते ये फार्म की ओर चली जाएँगी सारी बकरियाँ।
देखिए दोस्तों, ये क्या कर रखा है, पूरा ज़मीन खोद दिया है, आप देख सकते हैं। और देखिए कैसे बदमाशी भी कर रहा है, बैठ आराम से। और देखिए पूरा गड्ढा कर दिया है और कितना पूरा कोड़ के अंदर इधर मट्टी फेंक दिया है। एक वहाँ पे बांधा हुआ था और एक यहाँ पे, और एक गीला पूरा खोदता रहता है। बहुत बदमाश है दोस्तों, सबसे ज़्यादा मेरे डॉग में बदमाश है। और कुछ नहीं है, बस खोदना है, कभी यहाँ खोद देगा कभी वहाँ खोद देगा। पूरा गड्ढा कर दिया है, भर भर इतना गड्ढा कर दिया है, पूरा पागल है। इसको लेके चलते दोस्तों नदी साइड, क्योंकि बकरी भी उधर चली गई है। दोनों कैसे मस्ती करते हुए जा रहे हैं दोनों। और बकरी भी नदी साइड ही है दोस्तों, तो उधर ही चलते हैं लेके, और इनको भी ले घुरा देंगे अभी, क्योंकि बांधे हुए थे दो तीन घंटा से। बकरी चली गई उधर से आई है चर के, और अभी चली गई है इस साइड। और दोस्तों अभी पाँच बज चुका है और बकरियां सब चर के पेट भर गया है सबका, देख सकते हैं सबका पेट भर चुका है। और टाइम की बात करें तो लगभग दस बजे हम बकरी लेके चले थे चराई पे, और अभी पाँच बज गया है। बहुत दिन भर चरी हैं, दिन भर हमने इनको छोड़ दिया था खुला में चरने के लिए। सबका पेट भर चुका है दोस्तों, और सबको अंदर कर देते हैं। तो दोस्तों अभी सबको अंदर कर देते हैं। और मेरा पेट खाली हो गया दोस्तों, सुबह से भूख लगा हुआ है, क्योंकि दिन भर आज इसी में टाइम चला गया मेरा। तो सुबह से खाना नहीं खाया, सुबह के टाइम में खाए थे, नाश्ता किए थे, उसके बाद फिर घर पे नहीं गए क्योंकि बकरी दिन भर आज खोल के रखे हैं चराई पे, इसलिए टाइम नहीं मिल पाया। तो अब इनको अंदर करके और घर पे जाते हैं दोस्तों और खा के आते हैं। और काम डॉग के लिए चिकन भी लेके आना है, ख़त्म हो चुका है, तो डॉग खाना भी नहीं उतने अच्छे से खा रहा है, तो वही मार्केट से जाते हैं लेके आएंगे अगर मिल जाए तो, क्योंकि यहाँ से मार्केट लगभग दस किलोमीटर दूर है दोस्तों, जहाँ पे चिकन मिलता है। तो देखते हैं मार्केट में जाते हैं, अगर टाइम मिल पाए तो चले जाएंगे और लेके आ जाएंगे। और वीडियो यहीं पे समाप्त करेंगे दोस्तों, क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो गई है। और वीडियो अच्छा लगे दोस्तों तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले दोस्तों। और कमेंट करके बताएं कि कौन सा पार्ट आपको अच्छा लगा है। और।